हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे SYL versus CCH Dream11 prediction के बारे में, यानी कि बांग्लादेश टी ट्वेंटी लीग का मैच आ चुका है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। आज के दो मैच है, दोनों कवरेज रहेगी बांग्लादेश टी ट्वेंटी की भी और आने वाले और मैचेस की भी कवरेज करेंगे, जैसे एस ए ट्वेंटी लीग के मैच की भी। लेकिन उसके लिए आपको फाइनल अपडेट्स तो मिलेंगे टेलीग्राम चैनल पे ही, जितने भी मैचेस हैं। तो आप ज़रूर क्या करिए, हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाएं, क्योंकि यहीं पे आपको मिलता है फाइनल अपडेट दोस्तों। साथ ही में अगर आपने हमें यार ज्वाइन कर ही लिया है तो कंसिडर करिए यूट्यूब पे भी सब्सक्राइब करना, क्योंकि यूट्यूब पे अगर आप सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन जो ये दिख रही है, बेल आइकन प्रेस करेंगे, इससे होगा ये मेरे आने वाली सभी वीडियो नोटिफिकेशंस आपको मिलेंगी। अभी कुछ वीडियो नोटिफिकेशंस का एरर भी चल रहा है, आप में से काफ़ी लोग मुझे बता रहे हैं, तो जो लोग हमारे यूजुअल सब्सक्राइबर्स हैं वो क्या कर सकते हैं, एक बार बेल आइकन को प्रेस करके ऑफ करके ऑन भी कर सकते हो। इससे होगा क्या, मेक श्योर हो जाएगा कि आपको वीडियो नोटिफिकेशंस आए। अब यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सिलहट इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में ये मैच खेले जाने वाला है। यहाँ पे आपको बता दूं, न्यूट्रल साइड पे विकेट है, न्यूट्रल पिच है, यानी कि ऑन न्यूट्रल साइड्स, बट यहाँ पे आपको थोड़ा सा देखने को मिलेगा पिछले मैचेस में रन्स बने हैं ओवरऑल। लेकिन मैंने ये देखा ऑब्जर्वेशन की स्पिनर्स के लिए भी कुछ हेल्प थी, पेसर्स के लिए भी, लेकिन ढाका से बेहतर विकेट है, उतने रन्स तो यहाँ पे जरूर बन रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख ही रहे हो चार जो मैचेस हुए हैं, जैसे मैंने आपको बताया मैच नाइन और मैच टेन इतने रन्स नहीं बने थे इन दोनों में, लेकिन सोलह में से दस विकेट फास्ट हो गई, पांच स्पिन को एक रनआउट, यहाँ अठारह में से पांच फास्ट ग्यारह स्पिन, तो यहाँ पे स्पिन गेम में आया, यहाँ पे फास्ट गेम में आया, रन्स दोनों में ज़्यादा नहीं लगे। लेकिन अगले जो मैचेस थे उन दोनों में रन्स लगे हैं, यहाँ पे 193 हुआ, यहाँ 183 हुआ, ग्यारह में से आठ विकेट फास्ट तीन स्पिन। यहाँ पे भी कुछ ऐसे ही देखने को मिला, स्पिन को थोड़ा सा ज़्यादा हेल्प हुआ, रंगपुर ने 183 की है, बाकी ढाका से सिर्फ 104 ही बने। अगर आप एक चीज़ नोटिस करोगे, ये जो दोनों गेम्स है मैच 10 और 12, ये रात वाले गेम्स है, मैच 9 और 11 दिन वाले हैं। जनरली स्पिनर्स को ज़्यादा हेल्प दिन में होता है, लेकिन इस ग्राउंड पे अभी तक उल्टा हुआ है। नंबर्स के मुकाबले अगर आप देखो, रात वाले मैचेस में स्पिन को ज़्यादा हेल्प हुई है, मे बी विकेट यूज हो जाता है तो थोड़ा ज़्यादा टर्न होता है। अभी दो दिन के ब्रेक पे मैच हो रहा है तो एक्सपेक्ट करूंगा एटलीस्ट 150 160 रन बने, लेकिन एक इवन कॉन्टेस्ट बैट बॉल के बीच में आपको देखने को मिलना चाहिए। अब यहाँ पे आप देख रहे हो 63 में से 30 विकेट्स फास्ट, 28 स्पिन, चार रन आउट, एक बंदा एब्सेंट आउट हो गया था। तो ओवरऑल आप मान के चलो फास्ट स्पिन दोनों को हेल्प है, न्यूट्रल विकेट है, एवरीथिंग is neutral. आइए स्कोरिंग देखते हैं कौन कितनी स्कोरिंग कर रहा है। लेकिन उससे पहले भाई सिलहट की टीम थोड़ी सी कमजोर चल रही है, तीन मैच खेली है, तीन के तीन हारी है, ऑल थ्री मैचेस सिलहट की टीम ने हारे हैं। आइए देखते हैं इनकी स्कोरिंग रही कैसी है। तो भाई देखोगे अगर तो नजमुल हुसैन शंतो छत्तीस चौदह और पाँच किए हैं, टीम के मेन प्लेयर हैं, बट स्कोरिंग अभी तक एक ही मैच में आई है, सिर्फ एक मैच में थर्टी प्लस किया तीन में से। मोहम्मद मिथुन का भी सेम ही रहा है, एक ही मैच में स्कोरिंग किया, पहले में चालीस थे, फिर पाँच और जीरो। समित पटेल पिछले मैच में आए थे, बॉलिंग से बहुत अच्छा काम किया था, बल्ले से केवल चार कर पाए थे।
Zakir Hasan seventeen not out one और फोर्टी वन, ये इनके बेस्ट बैटर रहे हैं पिछले मैच में, जहां सब स्ट्रगल कर रहे थे, ये काफ़ी अच्छा खेले थे। यासिर अली, बेन कटिंग, मशरफी मुर्तज़ा चौदह रन, रायन बर्ल, कोई कुछ खास नहीं किया। रायन बर्ल को सरप्राइजिंगली कोई ओवर भी नहीं मिला, वैसे ये बहुत अच्छे स्पिन बॉलर हैं। तो कहीं ना कहीं टीम का मुझे समझ नहीं आ रहा टीम करना क्या चाह रही है। तंजीद हसन साकिब है, रेजौर रहमान राजा हैं, रिचर्ड नगारवा हैं, बट अगेन बैटिंग से टीम वीक लग रही है। ऐसे लग रहा है कि सारे की सारी डिपेंडेंस जाकिर हसन पे है, नजमुल हुसैन शंतो पे है। अगर ये चल गए तो ठीक है, वरना टीम कुछ खास बल्ले से तो नहीं कर पा रही। और लास्ट में इन्होंने बेनी होवल को भी निकला है जो सरप्राइजिंग था। तो टीम करना क्या चाह रही है थोड़ा समझ के परे है मेरे। बेन कटिंग ने फर्स्ट ओवर डाला था पिछले मैच में, वो देख लो जनरली कभी डालते भी नहीं है, तो टीम का थोड़ा सा संतुलन बिगड़ा हुआ लग रहा है। नगारवा देखोगे तीन मैच में चार विकेट निकाले हैं, मेन बॉलर है इनके, एटीन्थ और ट्वेंटी ओवर भी किया है। तो अगर आप एक प्लेयर को ट्रस्ट कर रहे हो तो वो डेथ बॉलर हो सकते हैं, जो है रिचर्ड नकारवा। समित पटेल ने बढ़िया बॉलिंग करी थी, तीन विकेट निकाले थे, सेवन्थ नाइन्थ इलेवंथ फिफ्टीन। ये जो लेफ्ट आर्म स्पिनर्स है ना, इस टूर्नामेंट में लेफ्ट आर्म स्पिनर्स ने हमेशा शुरू से लेके अभी तक अच्छा किया। लास्ट सीजन भी उठा के देख लो तो समित भी एक लेफ्ट आर्म स्पिनर है। हेमांथा लास्ट मैच नहीं खेले, उससे पिछला मैच खेले थे, कुछ खराब तो किया नहीं था, एक मैच में तीन विकेट थे, इनको बाहर कर दिया। नजमुल इस्लाम दो मैच में दो विकेट है। तंजीद हसन साकिब देखोगे तीन मैच में दो विकेट है, लास्ट मैच खेले भी थी, सेवनटीन नाइनटीन ओवर भी किया था, तो ये भी डेथ बॉलर दूसरे आप कह सकते हो। बेन कटिंग को एक ही ओवर मिला था मैच का पहला, और इन्होंने एलबीडब्ल्यू भी किया था, ठीक है। मशर और वो भी छोटी मोटी विकेट नहीं थी, लितन दास की विकेट थी। मशरफी मुर्तज़ा एक विकेट पिछले मैच में चार ओवर किए, जनरली इनका कुछ अता पता नहीं है ओवर करेंगे कि नहीं, काफ़ी टाइम के बाद खेल रहे हैं, फॉर्मर कैप्टन है बांग्लादेश के, बट रनअप भी छोटा आ रहा है, थोड़ा सा इनके हेल्थ में कंसर्न है, बट लास्ट मैच में पूरे चार ओवर डाले थे। ओवरऑल हैरी टेक्टर खेले नहीं, एक ही मैच खेले थे। आर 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 खेले थे, रिजौर रहमान राजा एक मैच जीरो विकेट, चौथा छठा और सोलहवां ओवर किया था, हॉवल को खिलाया नहीं था। तो कुल मिला के इनके लिए नगारवा, समित ये ओवर करेंगे पूरे, देन ज़रूरत पड़ने पे तो बेन कटिंग भी एक आध ओवर कर सकते हैं, साकिब पूरे करेंगे, मशरफी करेंगे, आर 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 करेंगे यानी रिजौर रहमान राजा। कुल मिला के मुझे इनकी टीम थोड़ी वीक लग रही है, लेकिन मज़ेदार बात यह है कि जो सामने वाली टीम है वो भी मुझे वीक ही लग रही है। वन ऑफ द टू जो मोस्ट वीकेस्ट साइड्स हैं bpl की, उन्हीं का ये मैच है। बाकी बेंच पे थर्टी सेवन की बेनी हॉवल ने, उनको टीम ने बाहर कर दिया, और बाकी किसी से रन ही नहीं हुआ अगले मैच में। तो टीम का चल क्या रहा है समझ नहीं आ रहा है। हैरी टेक्टर पहले मैच छब्बीस नॉट आउट किए, तीन ओवर डाले, विकेट नहीं मिला, आउट भी नहीं हुए, तीन ओवर डाले, इकोनॉमिकल आउट कर नहीं पाए, लेकिन बट टीम ने उन्हें भी बाहर कर दिया। तो टीम की कोई गारंटी नहीं है किस प्लेयर को खिलाए किसको नहीं, ऊपर नीचे चल रहा है। बल्कि अगर मैं cch की बात करूं, टीम ऑन पेपर वीक है, बट परफॉर्मेंस आई है चार मैच में तीन विन एक लॉस। पर्सनली मुझे लगता है ऑन पेपर वीक टीम है, बट काम करके जा रही है। जो काम कर रही है वो इसलिए क्योंकि जो इनके दो तीन स्टार प्लेयर हैं वो स्टेप अप कर रहे हैं और मैच जितवा रहे हैं। पिछले मैच में कर्टिस कैम्फर ने अकेले अपने दम पे मैच जिता दिया, बल्लेबाजी भी अच्छी गई थी, फर्नांडो ने बहुत अच्छा किया।
अगर आप देखोगे तंजीद हसन दो रन उन्नीस फोर्टी नाइन बारह, तो एक ही मैच में अच्छा नॉक आया। लास्ट मैच में अविष्का 91 not out, उससे पिछले में आठ बारह और थर्टी नाइन है, तो इनकी दो नॉक्स अच्छी गई हैं चार में से। इमरान उजामान, इमरान उजामान इनके विकेट कीपर हैं, इनका बिल्कुल अच्छा ही आप कह लो फॉर्म नहीं चल रहा है, बिल्कुल ही खराब चल रहा है। शहादत हुसैन है 57 not out 6 22 और 31, इनका भी कुछ खास नहीं चल रहा बट बहुत खराब भी नहीं चल रहा। पहले तो चलो 57 किए, देन इनके तीन रीजनेबल नॉक्स आई हैं, तो इनकी भी दो आप कह सकते हो चार में से अच्छी नॉक्स हैं। जादरान अच्छे किए हैं 61 not out 24 32 not out 18। Curtis Campher 29 not out भी करके गए, क्विक फायर 29 था और इस अगले मैच में ओवर्स भी डाले, जबरदस्त बॉलिंग थी और हर हर कैच में थे ये, या कैच पकड़ रहे थे या आउट कर रहे थे, सारी बॉलिंग में इन्हीं का ही काम था और काफ़ी लोग इनको ड्रॉप करके आए थे। ओवरऑल नंबर्स आप देख सकते हो। बाकी इनकी बॉलिंग में मेरे को उतना दमखम नहीं दिख रहा। बिलाल खान पे काफ़ी टीम डिपेंड कर रही है बॉलिंग पे। अगर आप लास्ट मैच देखो ना, देखो कर्टिस कैम्फर सारे मैचेस खेले हैं लेकिन इनको ओवर मिल नहीं रहे थे। पिछले मैच में आते ही इनको ओवर मिले और ये बहुत काम करके गए, तीन से चार विकेटें निकाली हैं। टोटल चार मैच में छह wicket Curtis Campher last match में ब्रिलियंट थे, तीन ओवर डाले थे और बहुत विकेटें ली थी। अल अमीन हुसैन चार मैच पांच विकेट, इनका जो एटीन ट्वेंटी ओवर इनको आपको दिख रहा है वो इनको इंपॉर्टेंट बनाता है क्योंकि डेथ बॉलर है। लेकिन सबसे अच्छे बॉलर रहे हैं बिलाल खान, भले ही चार मैच में पांच विकेट आपको देखने को मिल रही है, ये भी इनके डेथ बॉलर हैं और बॉलिंग बढ़िया करी है। बिलाल खान जिनको नहीं पता ओमानी फास्ट बॉलर हैं। निजामुद्दीन तीन विकेटें इनको मिली है, शोहिदुल को चार मैच में दो विकेट मिली है। शुवगत होम टीम के जो मेन प्लेयर हैं स्टेप अप नहीं कर पा रहे ना बल्ले ना गेंद से, चार मैच में एक ही विकेट है। लास्ट ईयर तक शुवगत होम वो प्लेयर थे जो वन डाउन आ जाते थे और चार ओवर डालते थे। इस साल अभी तक कुछ खास काम नहीं किया शुवगत होम ने, आई थिंक कैप्टन भी है टीम के, बट कुछ खास कर नहीं पा रहे। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं, बाकी यही है और कुछ है ही नहीं देखने वाला। ये टीम चेंजेस जो है ज़्यादा नहीं कर रही, शायद इसीलिए जीत रही है, जबकि दूसरी टीम चेंजेस पे चेंजेस कर रही है। आओ हम अपनी टीम में देखते हैं हमें क्या लेना है क्या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में सबसे पहले आपको मिलेंगे जाकिर हसन और मोहम्मद मिथुन, दोनों अच्छे खिलाड़ी है। मोहम्मद मिथुन विकेट कीपिंग भी करते हैं, जाकिर हसन ज़्यादा आप कह सकते हो फॉर्म में है, तो ये बड़ी कड़ी चॉइस है यहाँ पे किसको लिया जाए, बहुत डिफिकल्ट चॉइस है बिकॉज जाकिर हसन बल्ले से काम कर रहे हैं और बल्लेबाजी क्रम उनका थोड़ा नीचे का है, two down three down expect कर सकते हो। वहीं अगर मोहम्मद मिथुन की बात करूँ, ओपनिंग भी है, विकेट कीपर भी है, बट बल्ला उतना नहीं बोल रहा। तो यहाँ पे देखने वाली बात है कि आप किसके साथ जाना चाहोगे, एक बल्लेबाज जो फॉर्म में है या सेफ थोड़ा विकेट कीपर ओपनर के साथ। मैं एक्चुअली थोड़ा विकेट कीपर ओपनर के साथ जा रहा हूँ जिनका सिलेक्शन कम है, मोहम्मद मिथुन को लेके आप जाकिर हसन को ले सकते हो। कुशाल मेंडिस अभी खेल नहीं रहे, फिल सॉल्ट एस ए ट्वेंटी में है, इमरान उज़मान खेले हैं बट कुछ खास किया नहीं है, Mohammad Haris is not available, unavailable लिखे हैं, बाई चांस खेलते हैं तो फिर सॉर्टेड आफ्टर पिक बन जाएंगे क्योंकि काफ़ी बेहतर टी ट्वेंटी प्लेयर हैं। अगर मैं बल्लेबाजी में आऊँ, अविष्का फर्नांडो ने लास्ट मैच में नाइन्टी वन किए। देखो आप रिस्क ले सकते हो इनको ड्रॉप करने का, रीज़न भी ये कंसिस्टेंट नहीं है, हालांकि रिसेंट में कंसिस्टेंट नहीं है, एक टाइम था जब ये रेगुलर कंसिस्टेंट थे, बट पिछले मैच में क्योंकि नब्बे रन कर दिए, सेफ बन जाते हैं लेना, हाई ऑन कॉन्फिडेंस आएंगे और वो भी नॉट आउट थे, तो इसी रीजन से मैं इनको ले रहा हूँ। वैसे अगर आपको ड्रॉप करना है मुझे कोई दिक्कत नहीं है। नाजिबुल्ला जदरान मिडल में आके अच्छे रन कर रहे हैं, हर मैच में स्कोरिंग करी है, पिछले मैच में अठारह मारे थे। शंतो ओपनिंग पे है लेकिन परफॉर्मेंस नहीं आया।
प्लेयर बढ़िया है, ये समझ में नहीं आ रहा कि ये टिक्कर क्यों नहीं खेल रहे, शायद प्रेशर ज़्यादा ले रहे हैं। वैसे ये बांग्लादेश के लिए बहुत अच्छे से खेलते हैं, तो शंतो को भी मैं रख रहा हूँ, ओपनिंग पे रहेंगे। शहादत हुसैन मिडिल ऑर्डर में है, डिसेंट नॉक्स खेली हैं, पच्चीस तीस ऐसे रन आ रहे हैं। रायन बर्ल को सरप्राइजिंगली ओवर मिला नहीं, बल्लेबाजी में काफ़ी नीचे भेजा, सिर्फ चौदह रन। वैसे प्लेयर बहुत अच्छे हैं ये। देन यहाँ तंजीद हसन है, कुछ खास ये भी नहीं कर पाए, लेकिन ओपनिंग पे आ रहे हैं। एक मैच में अच्छा नॉक आया था। हैरी टेक्टर को एक मैच खिलाया, इन्होंने छब्बीस नॉट आउट किए, तीन ओवर किए, विकेट नहीं मिला, काम करके गए यानी कि, लेकिन टीम ने बाहर कर दिया है उसके बाद से। अब्दुल शफीक अगर खेलते हैं, पाकिस्तानी प्लेयर हैं, अच्छे प्लेयर हैं, टॉप ऑर्डर में खेलते हैं, ट्राइबल रहेंगे। स्टीफन आस्केनाजी आपने मिडल सेक्स के लिए खेलते देखा है, तेज खेलते हैं, इवन पर्थ स्कॉचर्स के लिए बिग बैश में लास्ट ईयर्स में खेलते देखा है आपने। यासिर अली चौधरी हैं, जॉश ब्राउन है, इनकी एंट्री हो गई है, आ गए हैं ये। अगर आपको नहीं पता, ये ब्रिस्बेन हीट के लिए अभी चैंपियन बन के आए हैं बिग बैश में। एक इन्होंने 140 रन का नॉक खेला था क्वालिफायर्स में, एक्सीलेंट नॉक था, बट देन अगेन इनको यहाँ पे खेलने का एक्सपीरियंस कम है, स्पिनर्स को ज़्यादा शायद खेलने में दिक्कत आ सकती है, यहाँ कम खेले हैं, इस कंडीशंस में खेले ही नहीं है इनफैक्ट कभी। वसीम मोहम्मद अभी यूएई में खेल रहे हैं। टॉम ब्रूस न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं, स्पिन भी करते हैं, बल्लेबाजी भी, बट इनको मौका नहीं मिल रहा है। अरीफुल हक हैं और बाकी भी प्लेयर्स मेरे को नहीं लगता कि टीम में मुझे लेने हैं। ऑप्शंस बहुत है, कंफ्यूज मत होना, जो जो हमें अच्छे लगे हमने ले लिए। ऑलराउंडर्स में आपके पास कर्टिस कैम्फर है सबसे पहले, शानदार खिलाड़ी है। लास्ट मैच में इन्होंने अपना दमखम दिखाया, कैचिंग पोजीशंस में थे, ओवर तीन किए, लास्ट में आके उनतीस रन लगा दिए। ट्रू ऑलराउंड इन्होंने रोल अपना पिछले मैच में दिखाया, इसीलिए हम इनको लेके चलेंगे। सुपर आयरिश ऑलराउंडर है, born in South Africa, playing for Ireland, but great player, ठीक है। पेन कटिंग की बात करूँ यार, one of my favourite players रह चुके हैं, बट अपने करियर के आप कह सकते हो एंडिंग स्टेज पे हैं। इस साल इनको बिग बैश में भी सरप्राइजिंगली पिक नहीं किया गया, जहाँ के ये लोकल हैं, ऑस्ट्रेलिया की लीग में ही नहीं इनको पिक किया गया। हालांकि मीडियम पेस अच्छी है, एक ओवर ही करवाया गया पिछले मैच में, हार्ड हिट के लिए जाने जाते हैं लोअर ऑर्डर में, स्पिन पे फंसते हैं, और पिछले मैच में इनको स्पिन पे ही मैंने लाइव देखा था, मैच बोल्ड हो गए थे, तो ध्यान रखना, लाइव एज इन बांग्लादेश में नहीं, टीवी पे लाइव देखा था, ठीक है। समित पटेल हैं, लास्ट मैच में बहुत बढ़िया खेले, पूरे चार ओवर किए, तीन विकेट थे, वन डाउन पे भी आए थे, तो एक एक बहुत ही अच्छी सेफ चॉइस बनती है आपके लिए। अब शुभागत होम क्या क्या किया जाए, होम ने बिल्कुल ही अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया, हालांकि आप देख रहे हैं ये इनकी फोटो, कप्तान है, स्पिन भी करते हैं, बल्लेबाजी भी, लेकिन परफॉर्मेंस अभी तक नहीं आया है। मैं बैक कर रहा हूँ शुभागत होम को, अगर आपको ड्रॉप कर दें आप कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि खुद कुछ किया ही नहीं है इन्होंने, हालांकि कप्तान है टीम के। दुशांत हेमांता एक मैच खेले, तीन विकेट लिए, टीम ने कर दिया बाहर। टीम ने कहा कि हमें तुमसे विकेट नहीं चाहिए, सिलेट तीन में से तीन मैच हारी है, शायद जो अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है उसको बाहर करे जा रही है, पता नहीं चाहती क्या है, क्योंकि हिमांता अगर खेलते हैं तो मस्ट हैव रहेंगे टीम में, हम लेंगे ही फिर उनको। रोमारियो शेफर्ड अभी खेल रहे हैं एस ए ट्वेंटी में जोबर्ग सुपर किंग्स के लिए। बेनी हॉवल को टीम ने बाहर कर दिया, अगेन इन्होंने रन किए थे, टीम ने बाहर कर दिया, दो तीन ओवर भी करते हैं, स्लोअर कटर्स डालते हैं, मीडियम पेस डालते हैं। आई थिंक बेनी हॉवल को खिलाना चाहिए, वो गलती होगी अगर ये बेनी हॉवल को ना खिलाएं। बाकी शायकत अली, ज़ियाउर रहमान, मोहम्मद, इनमें से किसी को भी अभी तक मौका नहीं मिला। वैसे ज़ियाउर रहमान अच्छे क्वालिटी प्लेयर है, बट टीम मौका नहीं दे रही। डेथ बॉलर हमने दो बात करी थी, कौन से हैं, रिचर्ड नगारवा और बिलाल खान। सिलेट की टीम के लिए नगारवा करेंगे, बिलाल खान करेंगे या सीसीएच के लिए।
और साथ में अल अमीन हुसैन भी। तो ये दोनों क्या करते हैं, सत्रहवां उन्नीसवां ओवर करते हैं बिलाल, अठारहवां बीसवां करते हैं हुसैन। पिछले मैच में तो एटलीस्ट यही था। तो ये तीनों एक्चुअली डेथ बॉलर हैं, तो ये तीनों को लेके चल रहा हूँ। नगारवा रहेंगे यहाँ सिलेट के, सीसीएच के रहेंगे हुसैन और बिलाल। तीनों डेथ बॉलर को मैंने कवर कर लिया और मैक्सिमम लोगों ने भी किया, तीनों का सिलेक्शन हाई है। देन यहाँ पे इस्लाम है, ओवर डाल रहे हैं, लेकिन मेरे को बहुत ही ये एक सॉर्टेड आफ्टर पिक नहीं लग रहा है कि लेना ही लेना है, बट ट्राई कर सकते हो। साकिब है, रिसेंट में स्विंग काफ़ी अच्छा मिला, बांग्लादेश की टीम में भी इनको रखा गया था, आपको याद होगा रोहित को इन्होंने आउट भी किया था, बट मैं इनको टीम में नहीं रख रहा हूँ। मुर्तज़ा ओवर डाल रहे हैं, एक्सपीरियंस बोलता है, बैटिंग से भी रन कर लेते हैं, बट दिक्कत अभी लग रही है मुझे, इनको भी मैं नहीं ले रहा। ना ही मैं रजौर रहमान राजा को ले रहा हूँ, ना ही निजामुद्दीन को। कुल मिला के गेब्रियल हसनैन, अगर हसनैन खेलें तो बहुत अच्छे प्लेयर हैं क्योंकि स्विंग भी करते हैं पाकिस्तानी बॉलर। नजमुल इस्लाम है, स्लो बॉलर हैं, स्पिन डालते हैं, जिनका जिन्होंने स्टार्ट किया था ऐसे नागिन सेलिब्रेशन आउट करने के बाद। जॉर्ज क्रिमशो इंग्लैंड के पेसर। देन यहाँ पे विकल्प बहुत हैं भाई, विकल्प बहुत हैं, लेकिन इनमें से कोई मेरे को ये अच्छे लगते हैं भाई। ये अगर आपको नहीं पता ना, ऑलरेडी नईम हसन खेल रहे हैं बांग्लादेश के टेस्ट साइड के लिए, वहाँ ऑफ ब्रेक बॉलिंग करते हैं, थोड़ा लोअर ऑर्डर में रन भी करते हैं। तो ये भैया हमारी बन गई है टीम, ये प्लेयर्स हमें लेने ही लेने हैं, हमें दो प्लेयर यहाँ पे ऐड कर लेने हैं और मुझे कोई बहुत बेस्ट पिक्स इसके अलावा लग ही नहीं रहे, जिससे मैंने बताया दोनों टीम्स की मुझे बेस्ट टीम्स नहीं लग रही हैं इस टूर्नामेंट में। हालांकि ज़रूर सीसीएच की टीम ने चार में से तीन मैच जीते हैं। तो कुल मिला के ये थी मेरी टीम। मैं यहाँ पे अभी बेन कटिंग को डाल रहा हूँ क्योंकि मेरे को और कोई अच्छी ऑप्शन नहीं मिल रही है। बल्लेबाजी में आप पास ऑप्शंस हैं, may be someone like Najibullah Zadran जो कि पिछले मैचेस में लोअर ऑर्डर में अच्छी स्कोरिंग किए हैं, रायन बर्ल, या अगर आप चाहो जाकिर हसन। मैं अभी क्या कर रहा हूँ, नाजिबुल्ला जदरान को डाल रहा हूँ। ओवरसीज प्लेयर की तरफ थोड़ा मैंने एंड में चॉइस किया, यानी बेन कटिंग और नाजिबुल्ला, बट मुझे पूरा यकीन है ये टीम्स में चेंजेस होंगे। स्पेशली मुझे लगता है सिलहट चेंजेस करेगी और सिलहट के जो ओवरसीज प्लेयर होंगे ना, उन पर ध्यान देना कौन आ रहा है टीम में, उनको लेने की कोशिश करेंगे। अब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पिछले मैच देखोगे तो सिर्फ कैम्फर और समित पटेल की परफॉर्मेंस आई थी, उनको कर सकते हो। बॉलिंग में जाना है तो नगारवा डेथ पे आते हैं, उनको ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं सेव किया हूँ, मैंने अपनी कैप्टनसी समित पटेल को दी है। एटलीस्ट पिछले मैच में वन डाउन पे आए थे और चार ओवर, बल्लेबाजी श्योर नहीं है इनकी वन डाउन में, पहले बता रहा हूँ, हो सकता है नीचे आ जाएं, बट फिर भी मैंने कैप्टनसी दी है और वाइस कैप्टनसी कर्टिस कैम्फर को दे रहा हूँ। अगर आप चाहो इसको रिवर्स करना, आप रिवर्स कर सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। अगली वीडियो में मिलेंगे, लेकिन आप सब्सक्राइब करके जाएं, बेल आइकन जरूर प्रेस करके जाएं और ऑल नोटिफिकेशन ऑन तभी होगी अगर बेल नोटिफिकेशन ऑन करते हो। अगली वीडियो में आता हूँ।